सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिष शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुवेचार सी फूलों की सुगन केवल वायू की दिसा में फैलती है, लेकिन एक वैक्ति की अच्छाई हर दिसा में फैलती है बीता हुआ कल जा चुका है, आने वाला कल अभी नहीं आया है, हमारे पसाच के दिन है, चलो सुरुवात करते हैं जब ही आप ये मन में निरासय की बादल घुमरने लगी, तो अपनी मन में आसा तथा उश्या पैदा करने वाले विचार लाएं, खेद में फसल के साथ कर पतवार भी उग जाती हैं, पर उसे काट कर फेक दिया जाता है ऐसा ही बरताओ आप निरासा के साथ करें, सफलता आपको निश्य थी मिलेगी आज का पंचांग, 25 सप्टेंबर 2019, देन बुद्धवार, आश्विन मास के क्रिश्न पक्ष की, एका दसी थी, दो पहर दो बचकर नौ मिलट तक रहेगी इसके उपरान द्वादसी थी थी प्रारम हो चाएगी पुष्य नामक नक्षत्र, सुब आड़ बचकर त्रीपन मिलट तक विरचमार रहेगी इसके उपरान अश्लेशन अक्षत्र प्रारम हो चाएगी आज कर आहुकाल, अर्थात, असुप समय, दो पहर बारा बचकर अठारा मिलट सी, एक बचकर अड़तालिस मिलट तक रहेगा आज कर कोई अभिजीत महुरत नहीं है आप आज अगर सुप काम करने जा रही हैं तो कल के लिए टाल दी आशंद्रमक करकरासी पर संचार करेगी और आश्योरिय कन्यारासी पर रहेंगी सिहरासी 25 सप्टेमबर 2019 देन बुद्धवार आज कारे छेतर से संबंदित इस्थान परवर्दन आपके लिए लापकारी रहेगा कुछ परशान्य लगी रहेगी इसकारण चिंतितना हूँ इनमें आपको नुकसान नहीं होगा नेजी और वेवशायक जीवन में आस्ताल मेल बिठाने में कुछ कटनाई हो सकती है किसी के साथ छोटी से बात पर जगड़ा हो सकता है अपने गुस्से पर काबू रखी बात को शान्ती पूर्ण सुल्जाने का प्रयास करी आपका मन गहरी बातों को जानने में अधिक रूची दिखाएगा आपके द्वारा किये गए कार्यों से अच्छे सफलता प्राप्त होने की संभावनाई है किसी तरह का कोई कोड मुकदमा का समश्य हो तो इस समय में निस्तारन हो सकता है बाहर की यात्रा सफल हो सकती है आपकी नीची और कामकाची जिन्दगी में कुछ बदलाव आने वाले हैं जिससे आप असुरक्षित और चिंतित मैसूस करेंगी लेकिन इसे अपने उपर हावी न होने दे और संतुलन बनाये रखें कोई आप से बदला लेनी की कोशिश में हैं इसे इस्तिती और भी खराब हो सकती है समहल कर रही सिहराशी वालों के लिए सौधानिया इस समय कोई कार्य करना या किसी कार्य के प्रति निर्णा लेना नुकसान दायक हो सकता है यदि आप गाड़ी या घर लेनी की कोशिश कर रही हैं तू आपको समश्य उत्पन न हो सकती है आज कोई नया काम भी सुरूना करें लव लैफ की बात करें तू आज आप खूद को किसे ऐसे वैक्ती के साथ पाएंगे जो आपके साथ बहुत दिनों से समय बिताना चाहता था आपसे प्रेम मधूर हो सकता है एक दुसरे के प्रति विश्वास रखना हर तरह की शमश्याओं का निदान हो सकता है करियर की बात करें तू आपको कोई भी निदना लेने से पहले अपने करियर से समबंदित योजना का एक सूची तयार करना होगा जिससे आप लाब और रहानी का विश्लेशन कर सकी दोबारा अपने निदना का मुल्यांकन करी एक जनकार व्यक्ति से रह प्राप्ता करना भी सार्था को सकता है जिस महत्तो पूर्ण कार के लिए आपने निव बिच्छाने का कारे किया था उसका फल आज से आपको मिलने लगेगा हाला कि कुछ महत्तो पूर्ण शंकेतों को आप सार नादिक पाएं और निरासा और आलसेपन आप में विक्सित हो सकता है अगर आप अपने प्रयासों में कमी लाएंगे तो आपके सारी की गई मेहनत पर पानी फिर सकता है इसलिए जरूरी है कि आप अपने प्रयासों को मजबूती से करना जारी रखें सेहत की बात करे तू आज का सारा दिन बदलाव के नाम रहेगा आपके से ऐसे आदमी के समपर्क में आ सकते हैं जो या तो आपके जीवन में बदलाव का कारण बनेगा या ऐसे लोगों से आपकी मुलकात करवाईगा जो आपकी चिंदगी में बदलाव लाएंगे हाला कि सभी तरह के परिवर्दन आपके लिए अच्छे नहीं है किसी बदलाव को लागू करने से पहले या तै कर ले की या लंबे समय में आपके लिए अच्छे पढ़ना दे पाएगा या नहीं सिहराशी वालों के लिए आज का टिप्स आज आप किसी से जूठे वादे ना करी जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ते रही आपका दे शुब हूँ